Hello everyone, welcome to the channel guys. तो northeast united fc से रिलेटेड एक अपडेट है। जी हाँ दोस्तों, जो northeast united fc के फैंस अपनी टीम के खराब ISL कैंपेन को लेकर उदास थे, वो फाइनली खुशी के आंसू बहा सकते हैं, क्योंकि गाइस northeast united fc ने जीत लिया है eISL ट्रॉफी। जी हाँ, हाईलैंडर्स को रिप्रेजेंट करते हुए eISL प्लेयर्स इमाद और शारांश ने इस टूर्नामेंट के फाइनल में पहुंचे थे और गाइस फाइनल में बेंगलुरु एफसी के चरणजोत और साग्निक बनर्जी को हरा के ये खिताब अपना नाम किया। जी हाँ, फाइनली एक नेशनल लेवल के ट्रॉफी northeast united fc के कब्जे में आ चुके हैं, चाहे वो ई गेमिंग सेक्टर से क्यों ना हो। नेक्स्ट अपडेट आ रहा है साफ चैंपियनशिप से और गाइस साफ चैंपियनशिप के सारे टीम्स अनाउंस हो चुके हैं। इंडिया, पाकिस्तान, नेपाल, भूटान, मालदीव्स और बांग्लादेश इस टूर्नामेंट में तो खेलेंगे ही, इसी के साथ दो और टीम इस टूर्नामेंट के साथ जुड़ने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, कुवैत और लेबानॉन भी इस टूर्नामेंट में खेलेंगे। हालांकि कुवैत के पार्टिसिपेशन कुछ दिन पहले कंफर्म हो चुके थे, लेकिन रिसेंटली लेबानॉन का नाम भी अनाउंस किया गया। तो डेफिनेटली गाइस लेबानॉन के इंक्लूजन से इस टूर्नामेंट का स्तर और भी ऊंचा हो गया है। तो अब सिर्फ उस शुरुआती मैच का इंतजार है। हैदराबाद एफसी की तरफ से एक इंटरेस्टिंग अपडेट है, युवा गोलकीपर आर्यन सरोहा को टीम ने साइन कर लिया है। उत्तर प्रदेश के ये खिलाड़ी 2018 से ही स्पेन में फुटबॉल खेल रहे थे। ज़्यादातर उन्होंने स्पेन के लोअर डिवीजन रीजनल लीग्स में वक्त बिताए थे। हालांकि ये उनके लिए एक बेहतरीन अपॉर्चुनिटी है। इंडियन सुपर लीग में अब वो हैदराबाद एफसी को रिप्रेजेंट कर सकेंगे। अपडेट आ रहा है राउंड ग्लास पंजाब एफसी से और दोस्तों इस टीम ने साइन कर लिया है दो प्लेयर, रॉयल कश्मीर के सैमुअल किंशिलिंगदो और लालुन क्लुआंगा अब पंजाब एफसी को रिप्रेजेंट करेंगे। दोस्तों दोनों ही प्लेयर मिडफील्डर है और पिछले सीजन रॉयल कश्मीर के तरफ से उनके परफॉर्मेंस बेहतरीन थे। The last news of this video, तो गाइस बहुत सारे क्लब इस वक्त लुइस मशादो के ऊपर इंटरेस्ट दिखा रहे हैं, लेकिन गाइस अभी तक उन क्लबों का नाम सामने नहीं आए हैं। हालांकि दोस्तों हम अपने तरफ से ये कंफर्मली कह सकते हैं northeast united fc उन क्लबों में से एक नहीं है। तो दोस्तों लुइस मशाडो के डिमांड अभी भी ISL क्लबों के बीच बहुत है। ऐसे में अपकमिंग सीजन में उनके ऊपर कई निगाहें रहने वाले हैं। इसी के साथ दोस्तों इस video में फिलहाल के लिए इतना ही। मिलते हैं अगले video में। Until then stay safe, stay healthy, अलविदा।